जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इकतीस बाई इकतीस के प्लाट के ऊपर घर का शानदार नक्शा। पूरे प्लान को अगर आपको अच्छे से समझना है तो वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। सबसे पहले आपको बता दूं, पूरा प्लान वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग है। प्लाट की जो आगे से चौड़ाई है वो इकतीस फीट है, थर्टी वन। पीछे से भी इसकी चौड़ाई थर्टी वन यानी इकतीस फीट है और इसकी दोनों साइड से जो लंबाई है वो भी थर्टी वन इकतीस फीट है, दोनों तरफ से इकतीस फीट इसकी लंबाई है। तो इकतीस बाई इकतीस का आपका प्लाट हो गया है। सबसे ज़रूरी बात, जो भी आप पूरा मकान बनाएंगे तो नौ सौ स्क्वायर फीट में टोटल आपका मकान रेडी होगा। स्क्वायर फीट का मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप किसी भी ठेकेदार को या मिस्त्री को मकान बनाने के लिए दोगे तो वो स्क्वायर फीट के हिसाब से रुपए लेता है मोस्टली। तो आपको पता होना चाहिए आपका मकान कितने स्क्वायर फीट में बनने जा रहा है, ताकि आप सही निर्णय ले सकें। ठीक है, अब देखिए बात करते हैं आगे की। तो ये पूर्वमुखी मकान है, यानी कि इस मकान का जो फेस है वो पूर्वमुखी है। अब आप कहोगे पूर्व दिशा बहुत से लोगों को पता नहीं होती, तो मैं इसलिए आपको बता देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। जिस तरफ सूर्य उदय होता है उसे पूर्व दिशा कहते हैं। तो आपका जो मकान का फेस है वो पूर्वमुखी है, ईस्ट फेसिंग है। जिस तरफ सूर्य अस्त होता है वो आपकी पश्चिम दिशा है। तो इस प्लाट की जो पीछे की तरफ है वो पश्चिम दिशा है पूरी। इस साइड में आपके उत्तर यानी कि नॉर्थ दिशा है, इस साइड में आपके दक्षिण दिशा यानी साउथ दिशा है। ओके, अब आते हैं प्लान पर। इसके जो प्लाट है उसके आगे से मेन रोड निकल रही है। ठीक है, अगर आपका कॉर्नर का प्लाट है तो भी आप इस प्लान से अपना घर रेडी करवा सकते हैं। अगर आपका पड़ोसियों का मकान है, तीनों तरफ, इधर भी पड़ोसी है, इधर भी पड़ोसी है, इधर भी पड़ोसी है, तो भी आप इस प्लान को वहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो कैसे हमने पूरा प्लान रेडी किया है देखिए। ये आगे से रोड जा रही है, इकतीस फीट आपके प्लाट की, जैसा कि आपको पता है चौड़ाई है। तो इस रोड से हम घर के अंदर एंटर इधर से करते हैं, तो यहाँ से यहाँ तक आपका लोहे का गेट लग जाएगा, जो काफ़ी सुंदर लगेगा और वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग होगा। पूर्वमुखी मकान में हमेशा इधर ही गेट बनाना चाहिए। अब जैसे हम घर के अंदर एंटर करते हैं तो आप देखिए ग्यारह फीट बाई बारह तेरह फीट का ये हमने पार्किंग एरिया दिया है। ठीक है, तेरह फीट आपके इसकी जो लंबाई है वो तेरह फीट है और ग्यारह फीट इसकी चौड़ाई है। आराम से आप अपनी four wheeler, two wheeler, scooty यहाँ पर खड़ी कर सकते हैं। ओके, अब देखिए बात करते हैं हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात कि आप जो भूमिगत पानी का टैंक बनाएंगे घर के अंदर, वो आपको यहाँ बनाना है। यहाँ पर आपका भूमिगत पानी का टैंक बनेगा, जिससे ही आपका ईशान कोण और पूरे घर से नीचा भी रहेगा, जो काफ़ी शुभ होता है। धन की कभी भी हानि होने के चांस नहीं रहेंगे आपके घर में और स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा। ओके, तो पानी का जो स्थान है वो आपको भूमिगत टैंक का यहाँ बनाना है। ये आपका पार्किंग एरिया हो गया। अब देखिए पार्किंग से हम घर के अंदर एंटर हमने यहाँ पर दिया है। घर के अंदर एंटर का जो आपका लकड़ी की चौखट लगेगी वो यहाँ लगेगी। इससे हम जैसे ही घर में एंटर होते हैं, देखिए ध्यान से पूरे प्लान को ध्यान से समझिए, एंटर होते हैं तो ये आपका इतनी लंबाई और इतनी चौड़ाई में जो आप ये जगह देख रहे हैं, ये आपकी, आपका आंगन हो गया है, यानी घर का हॉल। ग्यारह बाई बारह फीट का घर का हॉल है, आपका आंगन है, काफ़ी सुंदर। आंगन के अंदर इस साइड में हम सीधे एंटर करते हैं तो ये ग्यारह फीट की लंबाई में और पाँच फीट की चौड़ाई में हमने पूजा कर दिया है। इसको आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको ग्यारह फीट नहीं रखनी है जगह तो आप पाँच फीट में बना सकते हैं, छः फीट में बना सकते हैं, बट पूजा घर आपका बनेगा यहीं, क्योंकि ये ईशान कोण के अंडर आ गया है। ये इतना जो एरिया होता है वो ईशान कोण में होता है, तो आपका ये ईशान कोण में पूजा घर बनना चाहिए। तो यहाँ पर पूजा घर आपका बनना चाहिए। पूजा घर के पीछे की तरफ आपकी एक हमने विंडो रखी है जो ठीक आपके रोड की तरफ वेंटिलेशन विंडो ओपन हो रही है। अब देखिए पूजा घर से हम आंगन में आते हैं। आंगन से आपको इस कॉर्नर में आना है। ये आपका अग्नि कोण है। यहाँ पर आपका रसोई घर यानी कि किचन बनेगा। सात फीट तीन इंच बाई नौ फीट का ये आपका रसोई घर बनेगा। एक खिड़की आपकी सीधी देखिए रोड के ऊपर निकल रही है, जिससे काफ़ी अच्छी रोशनी आएगी। सूर्य जब उदय होगा तब भी काफ़ी सबसे पहले रोशनी आपके किचन में आएगी और पूजा घर में आएगी। ओके, तो काफ़ी अच्छा आपका किचन है। किचन का जो गैस चूल्हा है वो आपको यहाँ बनाना है ताकि खाना बनाते समय घर की महिलाओं का जो फेस है वो पूर्व दिशा की तरफ हो। सेकंड बात, जो वॉश बेसिन है बर्तन धोने के लिए वो आपको उत्तर की दिशा में बनाना है, यानी कि इस दीवार की तरफ यहाँ बनवाना है वॉश बेसिन। और अलमारी वगैरह आपको हमेशा दक्षिण और पश्चिम दिशा की तरफ बनानी है, चाहे वो रसोई घर हो, चाहे वो कमरे हो या घर में कहीं भी हो, ठीक है। अगर आपके इस साइड में पड़ोसियों के मकान नहीं है तो एक खिड़की आप इस साइड में भी इस दीवार में रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए रसोई घर से आप बाहर आइए, आंगन के अंदर देखिए हमने ये सीढ़ियाँ दी है गोलाई के अंदर, काफ़ी सुंदर ये सीढ़ियाँ लगेगी। ये सीढ़ियाँ दी गई है गोलाई के अंदर। तो ये सीढ़ी देखिए ऐसे साउथ की तरफ यानी दक्षिण दिशा में जाकर ऐसे घूमकर वापस आपकी उत्तर दिशा की तरफ खुल रही है। इस सीढ़ियों का ऐसा है, हमने ये गोलाई में दी। अगर आपको सीढ़ियाँ यहाँ से आप स्टार्ट करके ऐसे ले, ले जाना चाहें तो आप ऐसे भी ले जा सकते हैं, आपकी कम जगह में सीढ़ियाँ बन जाएगी। बट ये जिसने प्लान रेडी करने के लिए कहा था उनकी ये रिक्वायरमेंट थी कि सीढ़ियाँ गोलाई में हो, ये भी काफ़ी सुंदर लगेगी। नीचे का पूरा पोर्शन आपका खाली रहेगा। ओके, नीचे आप पूरी दूर में आप डाइनिंग टेबल भी लगा सकते हैं यहाँ पर, जिससे आप खाना यहाँ बैठ के खा सकते हैं। सोफे वगैरह भी आपके आंगन में सेट हो जाएंगे, काफ़ी स्पेसफुल आपका आंगन रहेगा। अब सेकंड बात, सीढ़ियों के नीचे आपको एक बड़ी खिड़की रखनी है। अगर आपके इधर जगह है तो बड़ी खिड़की रखिए, जिससे पूरी सीढ़ियों में और पूरे आंगन में आपके काफ़ी अच्छी रोशनी रहेगी और पूरे आंगन में पॉजिटिव जो हवा होती है वो बनी रहेगी, ठीक है। अब देखिए आंगन से आपको सीधा इन सीढ़ियों से सीधा आपको सामने एंटर करना है। सामने आप एंटर करते ही आपको 11 बाई 12 फीट का एक बड़ा रूम मिलेगा। काफ़ी बड़ा स्पेसफुल ये रूम है। 11 फीट बाई 12 फीट का ये रूम है। 11 फीट इसकी चौड़ाई है, 12 फीट लंबाई है। अगर आपके इस साइड में जगह है तो एक बड़ी खिड़की आप इस साइड में रखिए। ओके, और रूम से रूम के अंदर एक हमने स्टोर रूम दिया है, पाँच फीट दो इंच बाई चार फीट का। पाँच फीट दो इंच इसकी चौड़ाई है, लंबाई है और चार फीट इसकी ऐसे चौड़ाई है। काफ़ी स्पेसफुल आपका ये स्टोर रूम होगा। स्टोर रूम में भी अगर आप एक खिड़की रखना चाहें इस दीवार में तो बाहर की तरफ रख सकते हैं। अब देखिए पीछे जो ये आप दो जालियां देख रहे हैं, ये आप हमने रखा है ओपन स्पेस, यानी कि दो जाल रखे हैं लास्ट ही लास्ट में पीछे। ये जाल हमने इसलिए रखे हैं, अगर आपके पड़ोस में मकान है दूसरों के तीनों तरफ, इधर भी पड़ोसी का मकान है, पीछे भी पड़ोसी का मकान और साइड में भी पड़ोसी का अगर मकान है, तो आपको वो अपनी तरफ खिड़कियां खोलने नहीं देगा। तो वेंटिलेशन के लिए आपको अपने घर के अंदर कोई एक स्पेस चाहिए होगा जिससे पूरे घर में काफ़ी अच्छी हवा रहे, रोशनी रहे और घर का वेंटिलेशन अच्छे से बना रहे, पूरा घर हवादार बना रहे। ठीक है, हवादार घर होना बहुत ज़रूरी है। पॉजिटिव एनर्जी तभी रहेगी जब आपका घर हवादार और रोशनी से भरपूर रहेगा। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, कंजूसी ना करें, ओपन स्पेस अपने घर में ज़रूर रखें। तो पीछे की तरफ हमने देखिए छोटे छोटे दो जाल रखे हैं। इनका बेनिफिट ये होगा, आपके पड़ोस में अगर देखिए मकान है तो आप यहाँ इस जाल में अपनी ये खिड़की रखिए या गेट रखिए। इस रूम का आपने यहाँ पर गेट रख लिया या जाल रख लिया या खिड़की रखी है तो पूरे रूम का वेंटिलेशन होगा, साथ में पूरे घर का भी होगा। ठीक है, अब देखिए इस रूम से आप बाहर आते हैं, बाहर आते ही देखिए ठीक सामने ये लेटरिन बाथरूम हमने रखा है। तो ये लेटरिन बाथरूम रखा है छः छः फीट बाई सात फीट का ये लेटरिन बाथरूम है। काफ़ी बड़ा स्पेसफुल लेटरिन बाथरूम है। अगर आप पीछे ओपन स्पेस नहीं रखते तो इसका आप वेंटिलेशन कैसे करते, तो आपकी नेगेटिव एनर्जी आंगन में आ जाती ना। तो अगर आपने पीछे जाल रख लिया तो इसकी जो विंडो होगी, वेंटिलेशन विंडो या पीछे बड़ी विंडो, आप इसमें ओपन स्पेस में रख सकते हैं खुली जगह में, जिससे क्या होगा, इसकी नेगेटिव एनर्जी अंदर। तो दोस्तों इसका लेट बाथ का आपका वेंटिलेशन इस जाल से हो जाएगा अच्छे से। ठीक है, तो ये जाल रखना बहुत ज़रूरी है, ओपन जगह यानी खाली जगह रखनी ज़रूरी है। अब इस लेट बाथ से आप बाहर आइए आंगन की तरफ, तो आप कॉर्नर में आप एंटर करेंगे तो देखिए आपको एक बड़ा मास्टर बेडरूम मिलेगा जिसकी ग्यारह बाई ग्यारह फीट सात इंच है, ग्यारह फीट इसकी लंबाई है, ग्यारह फीट सात इंच इसकी चौड़ाई है। बड़ा बेडरूम है। अगर आपके अगर आपके इस साइड में कोई जगह है खाली तो आप इधर इस दीवार में विंडो रखिए। एक विंडो आप सीढ़ियों के नीचे भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरी दीवार आपकी खाली रहती है सीढ़ियों के नीचे की, तो आंगन में आपकी एक विंडो हो जाएगी। अगर आपके इधर पड़ोसियों के मकान है तो एक विंडो आप इधर रखिए, एक विंडो आप इस ओपन जो खाली जगह हमने छोड़ी है इसमें एक विंडो रखिए, या किसी भी दोनों रूम से एक रूम का आप गेट इसमें रख सकते हैं, जिससे इसमें आने जाने के लिए भी जगह हो जाएगी। और रूम का भी वेंटिलेशन कितना अच्छा होगा आप सोच सकते हैं। रूम काफ़ी स्पेसफुल लगेंगे और पूरे घर का इस ओपन स्पेस से वेंटिलेशन होगा। तो घर पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग हमने रेडी करके आपको दिखाया है। पूरा प्लान आपके काफ़ी यूज़फुल रहेगा, I hope, यही आशा है। अगर आपको प्लान पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें।
अपने मित्रों में, दोस्तों में वीडियो को शेयर करें और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको वीडियो के नीचे दो जो सब्सक्राइब बटन दिया गया है उसको आपको क्लिक करना है। उसके सामने जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कर देना है, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन वीडियो का आपके पास आएगा और आप वीडियो आराम से देख सकते हैं। आप इस वीडियो को फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, कोई चार्ज नहीं है इसका। ये प्लान दिखाकर आप एक बेस्ट प्लान बना सकते हैं और बेस्ट घर बनाने के लिए आपके ये काफ़ी यूजफुल रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आगे नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे मिलते हैं। तो शुभ रात्रि।